तो आज की टॉपिक में हम बात करेंगे प्यूवर्ट टेबल के बारे में प्यूवर्ट टेबल जैसे कि आप जानते हैं किसी भी डेटा को अनलाइज करने के लिए summarize करने के लिए और represent करने के लिए pivot table का इस्तमाल किया जा सकता है यह सकते हैं कि यह कह सकते हैं कि pivot table का use हम लोग reports को बनाने के लिए करते हैं किसी भी report को बनाना है किसी भी data के उपर summary calculate करना है तो हम pivot table का इस्तमाल करें जैसे कि आप हमारे सामने data दिख रहे हैं इस डेटा पर माल लिए मुझे पता करना कि किस पर्सन ने कितनी क्वांटिटी सेल की है तो इसमें फिल्टर लगा के टोटल देखना या समीव का फॉर्म लगाना उससे बेटर है कि इस पर हम पिवट लगाने तो पिवट लगाने के लिए डेटा को ऐख्या की जिए इनुसार्ट में जाइए और पिवट टेबल पी कलिक कर देजिए और यहां पर आपको ऐसा दिखेगा लेकिन इसके बारे में बाद में बात करेंगे फिल्हाल आप जिसको ओके क्लिक करेंगे जैसे इक नई हुआ है ठीक है सब है है अलो हुआ है सवाज आरी मेरे आपको तो साले के सारे जुप फिल्ड है आ आपके किसी के डेटा का कॉलं का हीडिंग अगर हीडिंग ब्लैंक हुआ थो फिर पिट अशैप्ट नहीं करेंगा ठीक है सर तो आपड चलते हैं ऑफ कुछ नहीं करना है यह आपके पास चार बॉक्स है फिल्टर कॉलंग वैल याज रोग अब इसमेंसे फिल्ट को उठाएं कि इन चारों में ही पुट करना है जिसे इन चारों में आप पुट करेंगे आपका रिपोर्ट बनता चला जाएगा जैसे मान लेजिए मुझे चाहिए नेम बाइस टोटल क्वांटिटी तो नेम के उठाके मैंने रो में रखा तो यहां पर एक ची देखिए आपके डेटा मे में वहले ही नेम एक नेम से पूजा को ले लिजिए कम सो बार इपिटेट होगा इसमें पर लेकिन आपके पिवट में यह वन टाइम आएगा इससे एक और बेनेफित होता है कि अगर किसी डेटा के अंदर का यूनीक हैट काउंट आपको निकालना है कि टोटल यूनीक तो आप यूज कर सकते हैं पूट में ठीक है आब कहीन हमेरे कोश्त आता है कि हम रोबंस रूम करता हैं क्या जरूरी है इक हम रो में ही रखें डेकि रखने चैनार कॉलन में आAgEं है थीक है लेगि जर्रली देया हम रोबाइअ बेस लिख सकते हैं जरुरिए लेकिर ने हम अब वापस आते हैं quantity को रखते हैं value में रखना है इसमें नियम है कि कोई भी फिल को value में तब रखते हैं जब उसकी calculation करनी होती है जिसे मुझे total करनी है quantity की तो यहां पर आगे अब total के अलावा कुछ और calculation भी की जा सकती है इसके लिए यहां आपको दिखरा आपको साइड में एरो की उस पर क्लिक कीजिए और यहीं पर आपको वैलू फिल्ट सेटिंग दिखरा होगा इसके क्लिक कीजिएगा यहीं पर आप सम काउंट एवरेंज मिनमर मैक्सिमम प्रड़क्ट डिवियेशन सारे कर सकते हैं ख़्यली मिर्वियेशन से ख़्याना इसल्द एवरेंड डावन एवरेंड भाएं कि यहां फिलाल हम सम को छोड़ देते हैं सब्सक्राइब तो डेटा बन गया अब डेटा की बात आती है क्योंकि डेटा ऐसे ही तो नहीं बेज़ुगा ना हमें इसको फॉर्मेटिंग करनी पड़ेगी ने तो इसके लिए आपको जिसे सबसे पर यहां पर एक रोलेबल दिख रहा है मैं चाहता है इसको नेम सो यहां पर तो मैंने यहां पर नेम लिख दिया नेम शो गया अब यहा क्योंगा के जगह ठोटल चाहिए नहीं है यहालगी यहां से आप अपनी मैनुल ऑड़ कर सकते हैं किआभ अब यहांरे जालेजिए कि यहां से आप अपनी मैनुवन सुनिंग कर सकते हैं तो एक वात जालें जालीजिए कि आपका data कल ओने система अगर update होता है तो यहाँ refresh करना मतलब कि अभी फिलहार डेटा थीच है इसमें अगर को चैंजिंग होता है न तो पीवट पर तभी रिफ्रेक्ट करेगा जब इसको डिफ्रेस करेंगा रिफ्रेस करने के लिए जैसे राइट किलिक कीजिए रिफ्रेस कीजिए आपका रिफ्र तो इसके लिए हम करते हैं कि आप डिजाइन पे जाएं और डिजाइन के अंदर आप देखे बहुत सारे वामेटिंग के लेबल हैं आप इस फॉर्मेटिंग को चूज कर सकते हैं ते बने बनाया फॉर्मेटिंग है आप जो फॉर्मेटिंग लेना चाहिए और ले लीजिए आपका देटा उसी इसाफ से फॉर्मेट हो जाएगा अब सम्टाइम या करते हैं हम पिवर्ट की ऊपर चार्ट भी अपलाई करते हैं तो क्या हम पिवर्ट में चार्ट अपलाई कर सकते हैं हाँ चार्ट भी अपलाई कर सकते हैं इसके लिए हम यहां चार्ट पे क्लिक करेंगे ठीक है इस चार्ट हमारा पिबड से Connected होगा चार्ट की भी अपनी डिजाइन है डिजाइन चार्ट पी क्लिक करके डिजाइन में जाएंगे तो यहां चार्ट के आपको डिजाइन दिखेंगे जो डिजाइन आपके लिए सुटेबल है वो आप यूज कर लिए यह आपका रि जाने हुए है अपना नेम वाई सेल वाईस न हमारा ग्रीड है तो इसमें हमें वैलू चाहिए होगा तो वैलू भी अपड़रेट कर सकते हैं जी आइस पर आइड क्लिक कि एड डेटा लेबल जी जी है ओके ठीक है कि अबने ब्रच की ऐसे सब्सेह पहले आपको अपका डेटा का रएकी और जेली व're the चीजिए करने जा रहे हैं संस्वी बनाए जा रहे हैं डेटा के बारे में आफको नहीं को नहीं पटा थो आप आप फिबत लगाना आपके रिए क्व मिस्किल होगा ओं यह ठीक है तो इससे डेटा के बारे में पता होना जाए दूसरा आपको इस डेटा से निकालना क्या है कि यह भी पता होना चाहिए लिकल जाए कि मालीची जो डेटा हमारा है मुझे इसमें इससे चाहिए क्या मैं जाहता हम कि मुझे इसमें चाहिए ई टोटन निकालना आए यह या आवरीज निकालना तो क्या चाहिए अब ये यह जानी आपको आउट्र तरह के चाहिए दो यह अगी पता नहीं रहाये तो फिर मुस्किल होत है तीसरा पीवर्ट लगाने से पहले दोची चेक करें आपका हेडिंग ब्लैंक नहीं होना चाहिए और आपका डेटा के बीच में कहीं पूरी के पूरी ब्लैंक रो नहीं होनी चाहिए अगर पूरी के पूरी ब्लैंक रो है तो आपको पीवर्ट लगाने से पहले उस डेटा को स्लेक्ट करना पड़ेगा नहीं तो क्या होगा एक अपका ब्लैंक रोज से उपर का ही डेटा पीवट में लग जाएगा नीचे का डेटा पीवट में नहीं लगेगा इसका ध्यान आप रखेंगे अब यहां पर हम पीवट लगाने जा रहे हैं अब मुझे इस पर किस तरक हैं मुझे चाहिए कि किस परसं ने किस सिटी में किस सिटी में कितनी कौनिटिटे लिए और मुझे एरिया भी one by one area भी देखना है हमें तो इसके लिए हमने यहां एक और पिवट लगाया और पिवट लगाने के बाद हमने नेम को रखा रो में हमने city को रखा कॉलन में कॉंटिति का नया टोटल किया तो यह हमारा निकल गया किकिस परस्टी में यह इस परशन ने किस स्टी में कितना खुल किया अब यहां पर देखे जिस जिस से नमाने पूझा ने नोइड़ा कालपूर बटना में तेल नहीं गया है तो पिर आनग आप चलए हम ब्ला जिरो ठीक है तो क्या करेंगे इसके लिए इसके लिए हम इस पर राइट क्लिक करेंगे हम जाएंगे पीपटेबल ओप्षन और यहां पर यहां दिख लाओं का फोर एमपेटी सेल्स जो की बाइड डिफोल्ट ब्लैंंक है इस ब्लैंक के जगर पर हम डालेंगे जीरो और जीरो डालने के बाद जस्ट प्रेस्ट ओके दिखिया ज़र को दिखते इसमें इसको दुबारा कहां से ऑप्षिन आया है राइट क्लिक पिवेट टेबल ऑप्षिन्स यहां दिख रहा है तो इस तरह सब्सक्राइब को जीरो से रिप्लेस कर सकते हैं कुछ भी कर सकते हैं जीरो के जगह कुछ भी लिख सकते हैं जब जीरो टाइप कर सकते हैं तो इसको कुछ भी टाइप कर सकते हैं अब सर सेकंड तींग यह पूरा हो गया तो मैं सवाल करूं सर कुछ यह क्या सवाल है आपको आप चार्ट बना रहे थे ना मेरा भी ऐसे कुछ सब्सक्राइब करना चाहूंगा हम आपको अभी चार्ट में देखाया एक इस तरह से लगा सकते में चार्ट पढ़ाया नहीं है तो कुछ तो आप तशली से अपने सारे प्रॉब्लम डीजी ठीक है चले एभी यहां से चार्ट के तरह बड़ेंगे तो पीब टे पो जाएगा जैक जो चार्ट बना है उस चार्ट को एक नहीं शूठ भी ले सकते चेंगा करके पेस्ट कर सकते नहीं द्वाएक चैन्जस करेंगा रए तो यहां जो आपके सामने जीरु आया इस तरग डिटा आया अब मुझे इसमें त hugging oz इपाती हुँझे asset को देखना है टो आप एडिया को उठा के फिल्टर में लबहा सकते यह फिल्टर होता यह पेज सेंट्रarmed पैज का वाले फिल्ट को रखना है जिसकी वैलू जापको यहां शो करेगी रो वाइज ये आपका जो आइटम आपको रोह के अकॉर्डिंग चाहिए और जो आइटम आपका कॉलम का चाहिए तो जो कॉलम अभी जैसे रोन कॉलम दिख रहे हैं इसको मैंत्रिक्स कॉमेंट कहते हैं द देटा तभी छोटा है लेकिन कल के डीट में डेटा आपका बड़ा होगा जैसे मैंने याँ डेट को ठाकर रख देता हूं और इसको अंग्रूप कर देता हूं तो आप देख सकते काफी बड़ा डेट होगा ला तो इसको इस तरह से नविगेट करना प्रॉब्लम होगे क्या लेकिन मैं इसी डेट को ठाकर अगर रो में डख दूँगा तो यहां हमें लिए उत्रा प्रॉब्लम क्रियेट नहीं करें करा है सर्थ तो यहां पर क्या होता है कि आपका अगर लिस्ट काफी बड़ा है तो आप अपने हेडिंग को सब हेडिंग अपने फिल्ड को सब फ प्रॉटल फॉर्मेट में आ जाएगा अभी देखिए नहीं के आगे जो प्लस माइनस का साइन लगा दिकर आपको इसको क्लैप्स और एक्सपैंड करते हैं इस पे क्लिक करके ऊपर देखिए जैसे पीबट टेबल पे क्लिक करेंगे ना आपके पास दो नया टेव आएगा पीबट टेबल अनलाइज और पीबट टेबल डिजाइन है ठीक है तो यहां आप देखेंगे कि में पास पीबट टेबल डिजाइन के अंदर में जो है यह देखिए ऑ कोलैप्स और एक्सपैंड का ओप्शन है कि यहां पेपाई हो गया यह आपका expand करता तो जैसिकी आपके बहुत बढ़ी data है तो आप एक सकत आगी इससे की उसमें आप दे सकते हैं पूजा ने डिश्य थे सेल किया 2658 में जनना कि तो जस चेल किया है और हम ज republican धार ने मुझसा एंड़ जापुर विब एक है तो meant सेल किया या थीक है आसे लेकिन अब मेंół है निया ये यह तब होती है जब हम स्विर तेबल और टेबल को एक को सब। बोलख घंब भी रिपॉर्ट बेजते हैं लेकिन रहरा पिप लिएस्ट करते हैं तो तो उस case में क्या होगा माल जिए मुझे को लेकि स्केल कोलेशन करना है तो यहां पर दिक्कत होगा तो पहले मैं जो सब्टोर्टल है उसको हटाना चाहूंगा मुझे सब्टोर्टल की जरूरत नहीं है तो राइट क्लिक कीजिए सब्टोर्टल के ऊपर यहां पर देखिए सब्टोर्टल हट जाए अब परब्लम है कि जब मैं इसको कॉपी करके जब यहां पेस्ट करूँ गा तो देखेंगे एक फिल्म में आपका नेम भी है और एक ही फिल्म में आपके दिखिश्जियं लेजाइट को चेंज करना है लियाउट को चेंजक करना मैं चाहता हूं कि पहले में city आए एकोलन में नेम आए दूसे कॉलम में City और तीसे कॉलन में हमारा कि देटा था अभी फिलाण हम ने क्या करका है दो कॉलम मुझे तीर कॉलम में चाहिए चीज़े तो इसके दो तीन तरीके हैं पैला तरीका है कि अब डिजाइन में सुरी डिजाइन में जाए और पिपोर्ट लेआउट पे जाके आप यहां पर आपका फिलार एकॉंपेट वाम में है यहां आपका सो और प्लाइन फॉर्म देखें आगारा हो गया तो टैबलर फॉर्म या फिर आप राइट क्लिक करके पिवर्ट टेबल ऑप्शन में डिस्प्ले के अंदर आप यहां क्लासिक इस तरह से वह जाता है तो क्लासिक वाला वही रिजन देरा जो आप पहले बता रहे थे नहीं अलग लग कॉलन में देखिए अच्छा नहीं आपने भी कुछ किया देना सर्व इसमें लियाउट में जाके हाल अलग लियाउट है इसे माली से मैंने यहां पर कर दिया यह तो थ है कि अब इसको ले जाओंगा तो दिंकत होगा क्योंकि छोटा डेटा है बड़ेटा होगा तो फिल्टर को लगाने में प्रॉब्लम होगा नॉर्मल कॉपी पेंस करने के बाद क्योंकि एक के नीचे ब्लैंक है मैं चाहतों यह फिल हो जाए पूजा मोहान सा फिल हो जाए जी जी यहां पर आपको रिपीट ओल आइटम लेवल करने कभी कभी क्या होता है कि हमें एक के बाद एक को गैप देना होता है तो गैप देने के लिए हमें यहां इन्सर ब्लैंक लाइट आफ्टर इच आइटम हो गया है मुझे इसको हटाना है वह आपका सही करना है रिमूव कर दीजिए और यहां पे डिनॉर्ट रिपीट कर दीजिए आपको मॉर्ज करना चाहते है मैं चाहते हैं मॉर्ज हो जाए इस तरह से यह मल्ड हुण तो merge करने के लिए right click pivot table option और यहां पर कर दीजिए merge and center यह देखी आपस में merge हो जाएगा हो गया merge अब इसमें चीज और आती है जिसे पूजा ने जैपुर में one two four three select किया है अब थुरा से confusion है कि one two four three जो इसे चेल किया है आखि इसका है टोटल डीटा क्या है डेटा सूर्स क्या है मुझे इसका डेटा सोर्स के बारे है पता करना है तो जस्ट मैं इस पे double click करूंगा और एक नई शीट पर आप देखिए हमारे पूरा डेटा आगा है कि अगया सर्थ है कि एक नई शीट करेंगे तो आपको एक नई पिवर्ट एक नई शीट में उसकी पूड़ी की पूड़ी डेटा जाएगा अब चाहते है चीज ना हो डबल क्लिक करेंगे तो आपको यहां मिलेगा डेटा और डेटा के अंदर में होगा अने वर शोव डिटेल्स कि इसको और चेक कर दीजिए आपका अब डबल क्लिक करने पर डेटा नहीं आए कि क्लियर है